And welcome again my friends and dear student, myself Mahendra Devanda. आज के इस वीडियो में हम समझने वाले हैं life cycle of Bombyx mori. Bombyx mori की लाइफ साइकिल के बारे में बात करने वाले हैं, यानी Bombyx mori के जीवन चक्र में क्या-क्या होता है उसके बारे में समझने वाले हैं। सबसे पहले हम यही समझते हैं कि Bombyx mori होता क्या है। ये जो Bombyx mori है ये एक जाति का नाम है जिसमें ये एक जीनस है और ये एक स्पीसीज है। Bombyx mori एक इंसेक्ट है, एक कीट है जो कि सिल्क को प्रोड्यूस करने में या Sericulture में इसका उपयोग किया जाता है। ये एक silk worm है जिसको हम सिल्क मोथ्स के नाम से भी जानते हैं। ये एक बटरफ्लाई के समान एक कीट है, लेकिन ये नॉक्टर्नल होता है और इसमें एंटीना में भी इसमें फ़र्क होता है। हालांकि दोनों के जो ऑर्डर्स हैं वो सेम होते हैं। Bombyx mori जो कीट है, इंसेक्ट है, वो Sericulture में यानी सिल्क के प्रोडक्शन में काम में लिया जाता है। Sericulture क्या होता है, जिसमें हम रेशम के कीड़े, जिसको हम Bombyx mori के रूप में यहाँ पर जान रहे हैं, रेशम के कीड़े को पालकर उससे हम रेशम प्राप्त करें, यह Sericulture कहलाता है। कुछ बेसिक चीज़ों के बारे में हम पूर्व वीडियो में जानकारी Sericulture के बारे में ऑलरेडी जान चुके हैं। Bombyx mori के यहाँ पर हम जीवन चक्र में ये एडल्ट स्टेज है। एडल्ट से एक लार्वा बनता है जिसको हम कैटरपिलर लार्वा कहते हैं। इस कैटरपिलर से एक अवस्था और आती है जिसको हम प्यूपल स्टेज कहते हैं और इस अवस्था में एक कोकून का निर्माण किया जाता है और इस कोकून अवस्था से ही हमें सिल्क प्राप्त होता है, रेशम प्राप्त होता है। रेशम प्राप्त यानी सिल्क प्राप्त करने के लिए कई प्रकार की जातियां इस्तेमाल की जाती है, कई प्रकार के सिल्क वर्म यानी सिल्क मोथ्स का यूज किया जाता है। लेकिन यहाँ पर Bombyx mori को हम इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि सबसे ज़्यादा, सबसे अधिक यूज की जाने वाली, प्रयोग में ली जाने वाली जो इंसेक्ट की ये जाति है या silk worm की ये जाति है वो है Bombyx mori. इसको हम समझेंगे, इसके जीवन चक्र के बारे में समझेंगे। उससे पहले हम इसकी कुछ बेसिक जानकारी ले लेते हैं। हमें ये तो समझ में आ गया कि Bombyx mori एक इंसेक्ट है जो कि सिल्क प्रोडक्शन में हमें इसको काम में लेते हैं। Bombyx mori या सिल्क या Sericulture का जो इतिहास है वो चाइना से शुरू होता है, ये आप पूर्व वीडियो में जान चुके हैं। चाइना में इसका ओरिजिन माना गया है और चाइना Bombyx mori ही का जो नेटिव प्लेस है वो चाइना माना गया है। China is the native place of Bombyx mori. Bombyx mori का नेटिव प्लेस चाइना माना गया है। It's domesticated and successfully reared in India. इसको भारत में भी पाला जाता है। इसके अलावा Japan, Korea, Italy, France and Russia में भी इसको कल्टीवेटेड किया जाता है, यानी Bombyx मोराई से रेशम प्राप्त किया जाता है। In India 92% of country silk production comes from mulberry moth. अब यहाँ पर हमें ये बात समझनी है कि मलबेरी मॉथ्स, जिसको हम यहाँ पर Bombyx मोराई, आप इसके कई रूप जान रहे हैं, मलबेरी मॉथ्स इसको भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? मलबेरी का मतलब सहतूत होता है और सहतूत प्लांट आपने दे, देखा होगा, जिसको मलबेरी प्लांट के नाम से भी हम जानते हैं। यानी सहतूत की पत्तियों पर ये मॉथ्स यानी ये कीट रहता है, ये इंसेक्ट रहता है, इसलिए इसको मलबेरी मॉथ्स नाम दिया गया है। आप यूँ भी कह सकते हैं कि जो मलबेरी मॉथ्स है, ये जो कीड़ा है वो सहतूत की पत्तियों पर ही पाला जाता है, इसलिए इसको मलबेरी मॉथ्स के नाम से जाना जाता है और इससे प्राप्त किए जाने वाले सिल्क को हम मलबेरी सिल्क कहते हैं। भारत में जितना भी सिल्क का प्रोडक्शन किया जाता है उसका लगभग नाइन्टी टू नाइन नब्बे से बानवे परसेंट जो सिल्क है वो मलबेरी मॉथ से ही प्राप्त किया जाता है। मल Bombyx मोराई के अलावा भी और भी जातियां हैं जिससे हम सिल्क को प्राप्त करते हैं, रेशम प्राप्त करते हैं, लेकिन जो सबसे आसान होता है और सबसे अच्छा जो सिल्क होता है वो Bombyx मोराई से प्राप्त किया जाता है। Bombyx mori being a holometabolous insect, ये एक होलोमेटाबोलस इंसेक्ट होता है एंड अंडरगो कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस, और इसमें कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस होती है, यानी पूर्ण कायांतरण की अवस्थाएं होती है, जिसमें एग अवस्था आती है, एग यानी अंडे देने वाली अवस्था, इसके बाद में एक लार्वल स्टेज आती है, लार्वा होता है, लार्वा के बाद में एक अवस्था आती है जिसको हम प्यूपा कहते हैं, और प्यूपा से एडल्ट यानी पूर्ण वयस्क का निर्माण होता है। नेक्स्ट हम Bombyx मोराई के क्लासिफिकेशन के बारे में समझते हैं, वर्गीकरण के बारे में समझते हैं। Bombyx मोराई का फाइलम आर्थ्रोपोडा है, फाइलम यानी संघ आर्थ्रोपोडा है, क्लास यानी इसका वर्ग जो है इंसेक्टा है, ऑर्डर लेपिडोप्टेरा है, लेपिडोप्टेरा है। इसमें मॉथ्स और बटरफ्लाई शामिल हैं। जितने भी silk worm हैं वो मॉथ्स के प्रकार हैं, यानी एक जो नॉक्टर्नल होते हैं, रात्रिचर होते हैं। यहाँ पर Bombyx मोराई की जो फैमिली है वो है बॉम्बिसिडी, बॉम्बिसिडी इसकी फैमिली है। जीनस इसका बॉम्बेक्स है और मोराई इसकी स्पीसीज है, जाति है। ये यहाँ पर ये Bombyx मोराई की एडल्ट अवस्था को यहाँ पर दिखाया गया है। लेकिन इस वीडियो में तो हम ये जानकारी प्राप्त करेंगे कि इसकी जीवन चक्र कैसे होता है, यानी पूरा जो लाइफ साइकिल है वो किस प्रकार से होता है। पहले हम इसको संक्षिप्त रूप में समझते हैं, उसके बाद में इन अवस्थाओं के थोड़ा और डिटेल समझने का प्रयास करेंगे। सबसे पहली अवस्था है इसमें एग स्टेज, जिसमें एडल्ट के द्वारा, एक वयस्क फीमेल के द्वारा अंडे दिए जाते हैं।
दूसरी जो अवस्था होती है उसको हम कहते हैं लार्वल स्टेज, जिसमें लार्वा होता है जो कि अंडों से ही बनता है। इन अंडों से ये जो छोटे-छोटे जो अंडे हैं इनसे लार्वा का निर्माण होता है और लार्वा वर्म के समान आपको दिखाई पड़ रहा है और लार्वा भोजन करता है, खाना खाता है, जो कि यहाँ पर Bombyx mori है तो यह मलबेरी जो लीव्स है, सहतूत की जो पत्तियाँ हैं उसको खाता है। थर्ड जो स्टेज आती है, तीसरी जो अवस्था होती है उसको हम प्यूपल स्टेज या प्यूपा अवस्था कहते हैं, जिसमें प्यूपा का निर्माण होता है और बाहर का जो कवरिंग होता है उसको हम कोकून कहते हैं। इस कोकून से ही हम सिल्क प्राप्त करते हैं, रेशम प्राप्त करते हैं। अगर हम इससे रेशम प्राप्त नहीं करते हैं तो एक अवस्था आती है जिससे ये प्यूपा इसको तोड़कर बाहर आ जाता है और एडल्ट का निर्माण करता है, वयस्क अवस्था आती है। और उसके बाद में वयस्क एडल्ट जो फीमेल है, मेल और फीमेल में आपस में मेटिंग होगी और फिर फीमेल एक फीमेल जो मॉथ्स हैं उसके द्वारा अंडे दिए जाएंगे। तो Bombyx mori की लाइफ साइकिल में ये चार अवस्था आ गई, egg stage, larval stage, pupal stage and adult stage. एक एक स्टेज के बारे में हम थोड़ा जान लेते हैं। सबसे पहले है egg stage. Life cycle of Bombyx mori की एग स्टेज है जिसमें एडल्ट फीमेल मॉथ्स के द्वारा अंडे दिए जाएंगे। Adult female produce 400 to 600 egg within 24 hours after mating, यानी एडल्ट जो फीमेल मॉथ्स है उसके द्वारा लगभग 400 से 600 अंडे दिए जाते हैं और ये अंडे 24 घंटे के अंदर अंदर दिए जाते हैं। यानी जैसे ही मेल और फीमेल मॉथ्स आपस में मेटिंग करते हैं, आपस में रिप्रोडक्शन करते हैं, उसके बाद में मेटिंग के तुरंत बाद में ये अंडे देना शुरू कर देती है और इन अंडे लगभग 24 घंटे में लगभग 400 से 600 अंडे इनके द्वारा दिए जाते हैं। Adult are lay egg on mulberry leaves. जो एडल्ट होता है वो मलबेरी लीव्स यानी शहतूत की पत्तियों पर अपने अंडे देता है। येलोइश कलर, अंडों का जो कलर होता है वो पीले आकार का होता है। स्टार्टिंग में ये वाइटिश होते हैं, क्रीमी वाइटिश होते हैं, उसके बाद में ये धीरे धीरे जैसे इनमें डेवलपमेंट होता है ये येलो कलर में कन्वर्ट होते रहते हैं। Eggs are hatched after seven to ten days. अंडों से अब बनेगा लार्वा, यानी अंडे हैच होंगे। Eggs are hatch after seven to ten days, सात से दस दिन बाद में इन अंडों से, ये जो अंडे हैं इन अंडों से, ये जो अंडे हैं इनसे एक लार्वा अवस्था प्रोड्यूस होता है, क्योंकि ये हैच हो जाएंगे बाहर, इसमें कुछ ना कुछ जीव तो बनेगा ही। तो इन अंडों से प्रोड्यूस कैटरपिलर लार्वा, इन अंडों से एक कैटरपिलर लार्वा का निर्माण होता है। सो दूसरी अवस्था कौन सी है? लार्वल स्टेज, यानी उसमें एक लार्वा बना जिसको यहाँ पर हम कैटरपिलर लार्वा के रूप में जान रहे हैं। यानी Bombyx mori का जो लार्वा है वो कैटरपिलर लार्वा कहलाता है, ध्यान रखेंगे आप लोग।
Life of caterpillar is 25 to 30 days. जो कैटरपिलर लार्वा की जो उम्र होती है वो लगभग 25 से 30 दिन तक होती है। एग जो अवस्था होती है लगभग 7 से 10 दिन भी होती है या उससे कहीं 12-15 तक भी हो सकती है। ये डिपेंड करता है कि वहाँ की क्लाइमेट कंडीशन क्या होती है। ट्रॉपिकल रीजन में एग से जल्दी से, अ, 7 दिन में या 8 दिन में ही कैटरपिलर लार्वा अवस्था उत्पन्न हो जाते हैं, जबकि टेम्परेट रीजन में थोड़ा ये डिले हो जाती है प्रोसेस। तो यहाँ पर जो कैटरपिलर की जो लार्वा है, जो अंडों से कैटरपिलर लार्वा बना है, उसकी अव-, उम्र जो होती है 25 से 30 दिन इसका जीवन काल होता है। Caterpillar is long and cylindrical, दिखाई पड़ रहा है आपको, ये लॉन्ग है, लंबा है और सिलेंड्रिकल आकार का होता है। लार्वा कंटेंस, लार्वा में कुछ स्ट्रक्चर पाई जाती है। लार्वा में 3 पेयर थोरेसिक लेग, 3 पेयर यानी 6, टोटल 6 थोरेसिक लेग्स पाई जाती है। ये आपको दिखाई पड़ रहे हैं, ये लेग्स हैं जो कि वास्तव में जब ये एडल्ट होगा जो वास्तविक लेग होगी, यानी थोरेसिक लेग जो होगी वो वास्तविक आगे एडल्ट में यही लेग इसको आगे मदद करेंगी। इसके अलावा 5 पेयर सूडो लेग्स, इसके अलावा 5 जोड़ी यानी 10 टोटल यहाँ पर, अ, जो 5 पेयर सूडो लेग पाई जाएगी, जो वास्तविक लेग्स नहीं होगी वो बाद में रिड्यूस हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी, जिनमें से यहाँ पर 3 नहीं 4 यानी 4 पेयर एब्डोमिनल, ये एब्डोमिनल में 4 पाई जाएगी और 1 पेयर कोडल, और एक यहाँ पर कोडल लेग पाई जाएगी। और ये जो एब्डोमिनल लेग हैं और जो कोडल लेग हैं ये सूडो लेग हैं, आभासी टांगे हैं। इसके अलावा जो लार्वा में ये जो कैटरपिलर जो आपको लार्वा दिखाई पड़ रहा है इसमें 9 स्पाइरेकल्स पाए जाते हैं। 9 स्पाइरेकल्स का मतलब क्या हुआ, स्पाइरेकल्स वो संरचना है इनकी बॉडी से जो कि इनको श्वसन में, रेस्पिरेशन में मदद करेगी, यानी इनकी बॉडी पर छोटे-छोटे छिद्र पाए जाते हैं जो कि सेगमेंट के रूप में पाए जा रहे हैं, जिसमें एक थोरेसिक सिंगल जो होता है वो थोरेसिक रीजन में पाया जाता है और 8 एब्डोमिनल रीजन में, और 8 जो होते हैं वो एब्डोमिनल रीजन में होते हैं। इंसेक्ट में आप जानते हैं इंसेक्ट की बॉडी को हम 3 पार्ट में डिवाइड करते हैं। एक होता है हेड पार्ट यानी सिर वाला जो भाग होता है, दूसरा जो रीजन होता है उसको हम थोरेक्स कहते हैं, और जो तीसरा जो रीजन होता है वो एब्डोमन होता है। ये जो 3 रीजन होते हैं उनमें इंसेक्ट में डोमिनेटली रूप से एब्डोमेन आपको अच्छे से दिखाई पड़ता है। जो लेग्स होती है वो थोरेक्स रीजन पे जुड़ी हुई रहती है। एब्डोमेन पे अगर कोई लार्वा में अगर कोई टांगे हैं, लेग्स हैं, वो वास्तविक लेग्स नहीं होती है, क्योंकि आपने एडल्ट कीट को ही देखा होगा उसके सिर्फ थोरेक्स रीजन में ही टांगे पाई जाती है, और इंसेक्ट में 3 पेयर्स लेग पाया जाना ये इसका विशेषता होती है।
अब यहाँ पर जो ये कैटरपिलर लार्वा है, इसमें एक स्पेसिफिक करेक्टर्स यहाँ पर ये है कि वन पेयर सिल्क ग्लैंड, इसमें एक जोड़ी सिल्क ग्लैंड पाई जाती है जो कि एक तरह से इसकी सलाइवरी ग्लैंड्स की तरह काम कर रही है और ये पाई जाती है उसके हेड रीजन में, सिर वाले भाग पर पाई जाती है। और इन्हीं सिल्क ग्लैंड से सिल्क यानी रेशम का प्रोडक्शन किया जाता है, रेशम उत्पन्न होता है। यहाँ पर ये जो आप एक ये जो लार्वा देख रहे हैं, अगर इसको ध्यान से देखेंगे तो इसने ये जो लीव्स है उसको ये खा रहा है, लगातार खा रहा है, क्योंकि जो लार्वा स्टेज है Bombyx mori की, ये जो लार्वा अवस्था जो कैटरपिलर है, यही एक ऐसी अवस्था है जो ये भोजन करता है। इसके अलावा जितनी भी अवस्थाएँ हैं उसमें ये किसी भी प्रकार का भोजन ग्रहण नहीं करता है। लार्वल स्टेज शो मेटामॉर्फोसिस, इसमें कई प्रकार के कायांतरण की प्रक्रिया होती है। यानी पहला जब लार्वा होगा इसमें फोर मोल्टिंग प्रोसेस होती है, चार मोल्टिंग की प्रोसेस होती है। मोल्टिंग क्या होता है? मोल्टिंग में ये होता है कि एक कैटरपिलर अवस्था आपके जो इसके ऊपर की जो कवरिंग है उसको हटाकर उसकी नई अवस्था में वो प्रवेश करता है। या आप ऐसा भी सोच सकते हैं कि वो उसका एक रूप दूसरे रूप में बदलता है। तो इसमें चार मोल्टिंग की प्रोसेस होती है, फोर मोल्टिंग की प्रोसेस होती है। And convert from first instar to second, second to third, third to fourth, fourth to fifth instar larva. और ये इस प्रकार पांच डिफरेंट अलग अलग प्रकार के फॉर्म्स शो करता है। जैसे कि एक लार्वा शुरू में बहुत ही छोटा रहता है, ये फर्स्ट इंस्टार, इसके बाद में ये थोड़ा बड़ा होता है, इसके बाद में और बड़ा होता है और और बड़ा होता है, और जो लास्ट वाला होता है वो वो सबसे बड़ा होता है लार्वा। यानी ये फर्स्ट इंस्टार, ये second instar, third instar, fourth and ये फिफ्थ। तो यहाँ पर जो मोल्टिंग प्रोसेस होगी एक यहाँ पर होगी, एक मोल्टिंग प्रोसेस इसको ए मान लेते हैं, दूसरी प्रोसेस यहाँ पर होगी, तीसरी जो प्रोसेस होगी यहाँ पर होगी, और फोर्थ जो प्रोसेस होगी यहाँ पर होगी। यानी फोर्थ तो मोल्टिंग प्रोसेस होगी और फाइव इंस्टार लार्वा बनेंगे। उन्हीं सी उसी लार्वा को हम बार बार दूसरा नाम दे रहे हैं कि ये फर्स्ट इंस्टार है, ये सेकंड इंस्टार लार्वा है, उसी अवस्था को नाम दे रहे हैं। लार्वा वोरेसियस फीडर्स, लार्वा जो होता है वो वोरेसियस फीडर्स होता है। वोरेसियस फीडर क्या होता है? जो हमेशा लगातार खाना खाता रहता है, उसको हम सामान्य अपनी भाषा में भुक्कड़ कह सकते हैं कि वो उसको बस खाना ही खाना खाना है। और ये जो लार्वा अवस्था होता है ये हमेशा खाना ही खाना खाना होता है इसको। जो लास्ट की जो इसकी फिफ्थ ला इंस्टार जो लार्वा है, इस अवस्था में ज़रूर ये खाना खाना बंद करता है। नेक्स्ट हम समझते हैं इसी में, इसी लार्वा अवस्था को एक और हम कुछ इसके बारे में और जान लेते हैं। इसमें सिल्क ग्लैंड पाई जा रही है, तो सिल्क ग्लैंड वास्तव में लेबियल ग्लैंड होती है, जिसको हम होमोलोगस टू सलाइवरी ग्लैंड, उसको सलाइवरी ग्लैंड के होमोलोगस मानते हैं। Each silk gland is open into mouth via spinneret tube. जो दो सिल्क ग्लैंड पाई जा रही है, इन दो जो सिल्क ग्लैंड है ये माउथ में ओपन होती है। ये एक ट्यूब के समान, एक नली के समान, जिसको हम स्पिन रेट, स्पिन रेट ट्यूब कहते हैं, उसके द्वारा माउथ भाग में ये ओपन होती है। जो सिर भाग में जो ग्लैंड्स पाई जा रही है वो ओपन हो रही है। Fifth instar of caterpillar is mature larva. जो सबसे बड़ा जो लार्वा होता है वो फिफ्थ इंस्टार वाला लार्वा होता है और वो मेच्योर लार्वा कहलाता है। ये मेच्योर लार्वा है। इसमें आपको जो ये डॉट दिखाई पड़ रहे हैं ये स्पाइरेकल्स हैं और ये इसके सेगमेंट हैं। इट्स स्टार्टेड टू स्पिनिंग. ये अब जो फिफ्थ इंस्टार जो लार्वा आ चुका है ये स्पिनिंग की प्रोसेस शुरू करेगा, अपने चारों तरफ रेशम को लपेटना शुरू करेगा and convert into pupal stage, और यह अपने आप को प्यूपल अवस्था में कन्वर्ट करेगा, फॉर्म कोकून और कोकून बना देता है। आप इस डायग्राम को जब, इस पिक्चर्स को, इन एनिमेशन को ठीक से जब देखेंगे तब आपको समझ में आएगा कि इसके अंदर कुछ रिएक्शन चल रही है। इसमें अंदर जो प्यूपा है या जो लार्वा था वो अपने चारों तरफ रेशम लपेट रहा है अभी भी, और वो प्यूपल स्टेज में कन्वर्ट होने वाला है। यानी लार्वा के बाद में अब नेक्स्ट स्टेज जो है वो है वो है प्यूपल स्टेज, जिसमें प्यूपा का निर्माण होता है। Life of cocoon is ten to fifteen days. अब जो कैटरपिलर लार्वा से क्या बना है, कोकून बना है। कोकून तो ये पूरी जो बाहर वाला जो आवरण है उसको हम कह रहे हैं, लेकिन अंदर क्या होता है वो एक जीव होता है, एक कीड़ा का अपना जो कैटरपिलर लार्वा से जो बना है उस जीव को हम, उस कीट को हम यहाँ पर हम नाम दे रहे हैं प्यूपा। तो इस प्यूपा से बाद में जाकर एडल्ट का निर्माण होता है, एक वयस्क मोथ का निर्माण होता है, एक कीट का निर्माण हो रहा है। यहाँ पर चूंकि Bombyx mori है तो एडल्ट Bombyx mori का निर्माण होगा। प्यूपा जो स्टेज होती है वो नॉन फीडिंग स्टेज होती है, इसमें ये खाना नहीं लेता है। Cocoon spinning completed within two to four days by caterpillar larva. ये ध्यान रखेंगे कि जो कैटरपिलर लार्वा है वो अपने चारों तरफ कोकून का जो निर्माण करता है वो दो से चार दिन में कंप्लीट कर लेता है। Caterpillar larva convert into pupa. Caterpillar larva है वह प्यूपा में कन्वर्ट हो जाता है, आल्सो कॉल्ड क्राइसेलिस। इसको हम क्राइसेलिस भी नाम देते हैं। ये जो, अ, प्यूपा है इसको हम क्राइसेलिस लार्वा भी नाम दे देते हैं। तो ये हो गई प्यूपल स्टेज, यानी ये जो लार्वा है इसने ये कोकून बनाया है, इसके अंदर वास्तव में ये स्ट्रक्चर्स है। आप इसको काट के यहाँ पर इस स्ट्रक्चर में देख सकते हैं, ये प्यूपा है।
अब ये वाली जो स्टेज है इसी से हम रेशम प्राप्त करते हैं, लेकिन ये बंद होना चाहिए उसी अवस्था में। यानी हमें अगर रेशम प्राप्त करना है तो जैसे ही कोकून बना है, कोकून बनने के लगभग 10 दिन के भीतर भीतर हमें इस कोकून को गर्म पानी में रखकर इसके से रेशम प्राप्त कर लेना होता है, नहीं तो इसको काट कर एडल्ट बाहर आ जाता है। यानी प्यूपा अवस्था के बाद में क्या आ गई, एडल्ट स्टेज आएगी। लेकिन रेशम प्राप्त करना होगा तो हम कोकून अवस्था से ही यानी प्यूपल स्टेज से ही हम प्राप्त करेंगे। यानी अब अवस्था आती है फोर्थ लाइफ साइकिल की, जो लास्ट अवस्था है उसको हम एडल्ट स्टेज कहते हैं। एडल्ट स्टेज में क्या हुआ, वो जो हमारा प्यूपल स्टेज है उसी से एडल्ट का निर्माण होता है। कोकून को काट कर ये एडल्ट बाहर आता है। इसमें मेल और फीमेल अलग-अलग होते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। Bombyx mori में मेल और फीमेल मॉथ्स अलग-अलग होते हैं। फीमेल इज़ लार्जर, सामान्यतः फीमेल जो होती है वो बड़ी होती है मेल की तुलना में। डायोसियस, जो Bombyx mori है वो डायोसियस है, यानी दो पर डिपेंड होता है, यानी मेल और फीमेल अलग-अलग होते हैं, इसलिए इसको डायोसियस कहते हैं। कुछ एनिमल्स हम अपने, अ, ऐसे होते हैं जो कि, अ, मोनोसियस होते हैं, वो उनके ऊपर एक ही, अ, जो मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है वो एक ही ऑर्गेनिज्म यानी एक ही शरीर के ऊपर पाए जाते हैं। लेकिन यहाँ पर डायोसियस है, यानी मेल और फीमेल दोनों अलग-अलग होते हैं। कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस होता है, पूर्ण कायांतरण की यहाँ पर प्रक्रिया होती है। Adult moth body length is 4 to 5 centimetre, जो वयस्क मोथ है उसकी बॉडी की जो साइज़ होती है 4 से 5 सेंटीमीटर लंबाई होती है। वाइटिश और क्रीम कलर होता है इस एडल्ट का। ये जो एडल्ट आपको दिखाई पड़ रहा है ये क्रीम कलर का या वाइटिश कलर का आपको दिखाई पड़ रहा है। इसमें वन पेयर कंपाउंड आइज जो कि क्लास इंसेक्टा की विशेषता होती है, वन पेयर एंटीना जो कि लेपिडोप्टेरा में पाए जाते हैं, ये आगे की तरफ जो है ये एंटीना है। टू पेयर विंग्स, दो जोड़ी इसमें, अम, जो विंग्स हैं, पंख हैं, वो पाए जाते हैं। एंड थ्री पेयर लेग और तीन जोड़ी इसमें पैर पाए जाते हैं जो क्लास इंसेक्टा की विशेषता होती है। जो एडल्ट स्टेज है इसका जीवन बहुत ही कम होता है, लगभग 3 से 5 दिन में इसकी पूरी उम्र हो जाती है, यानी ये उसके बाद में मर जाती है। तो जो एडल्ट स्टेज है इसका वास्तविक जो मेन काम होता है वो अंडे देने का होता है, यानी मेल और फीमेल मोथ्स आपस में मैटिंग करते हैं और फीमेल मोथ्स के द्वारा अंडे दिए जाते हैं। नॉन फीडिंग स्टेज होती है, यानी इस अवस्था के दौरान कोई खाना ये लेते नहीं है। हम पहले ही जान चुके हैं कि एक ही अवस्था होती है, वो है कैटरपिलर लार्वा, वही भोजन लेने की अवस्था होती है। इनमें फर्टिलाइजेशन होता है, वो इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है, ये आप ध्यान रखेंगे साथ साथ ये इंफॉर्मेशन। 400 टू 500 और 600 eggs are produce on mulberry leaves. जो ये अंडे दिए जाएँगे, क्योंकि यहाँ पर Bombyx mori की जाती है तो ये मलबेरी लीव्स के ऊपर अपने अंडे देंगे। 400 से लगभग 600 अंडे तक इनके द्वारा दिए जाएँगे। Pupa secreted alkaline compound and dissolve cocoon. ये एडल्ट कैसे निकलता है उस कोकून से? उस कोकून को तोड़ा जाता है और वो प्यूपा अवस्था के द्वारा एक पदार्थ सिक्रेट किया जाता है जिसको हम एल्कलाइन कहते हैं। एल्कलाइन कंपाउंड नेचर का होता है और वो इसको डिजोल्व करके, ये जो कोकून था इसको डिजोल्व करके ये बाहर आ जाता है। और ये साइकिल उसके बाद में ये एडल्ट में मेल और फीमेल में मेटिंग होगी, अंडे दिए जाएंगे, अंडों से लार्वा आएगा, लार्वा से वापस प्यूपा अवस्था आएगा और प्यूपा से वापस अगर उससे कोकून हमने प्राप्त नहीं किया तो एडल्ट स्टेज आ जाएगी। ये बात हुई जो लाइफ साइकिल है Bombyx mori की उसके बारे में। आप इसको एक बार समराइज़ करके भी देख सकते हैं। एडल्ट फीमेल, एडल्ट मेल आपस में मैटिंग करके एडल्ट फीमेल के द्वारा अंडे दिए जाएंगे। ये अंडे शहतूत की पत्तियों पर दिए जाएंगे। इन एग से लार्वा उत्पन्न उत्पन्न होता है। यहाँ ये जो लार्वा दिखाया गया है वो मैच्योर कैटरपिलर लार्वा है। इस लार्वा के द्वारा कोकून बनाया जाता है और इस कोकून अवस्था से ही सिल्क प्राप्त किया जाता है और उसके अंतर्गत प्यूपा अवस्था होती है जिसको हम क्राइसेलिस भी कहते हैं। अगर लार्वा उससे हमने रेशम प्राप्त नहीं किया तो उससे एडल्ट मोथ्स का निर्माण होता है। तो ये बात हुई life cycle of Bombyx mori की, यानी Bombyx mori के जीवन चक्र की। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you.